Friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि Geography Of India हमें हम लोग पॉपुलेशन पढ़ रहे हैं, जिसका फर्स्ट टॉपिक हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं जो कि था पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन, और आज हम लोग उसका सेकंड टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो है Population Growth। तो चलिए शुरू करते हैं। Population growth, change in number of inhabitants of a territory during a specific period of time. तो दोस्तों, जब एक एरिया का पॉपुलेशन सडनली एक टाइम पीरियड में चेंज हो जाता है तो उसको Population Growth बोलते हैं। चेंज में भी बोथ पॉजिटिव एंड निगेटिव, और ये चेंज पॉजिटिव और निगेटिव दोनों तरीके का हो सकता है। It may be represented in absolute numbers और परसेंटेज, और इसको एब्सोल्यूट नंबर्स में या फिर परसेंटेज में भी रिप्रेजेंट किया जाता है। Change in population is an indicator of economic development, social upliftment, historical and cultural background of a region. So friends, population में बदलाव आना इकोनॉमिक डेवलपमेंट को इंडिकेट करता है, सोशल अपलिफ्टमेंट को इंडिकेट करता है। दोस्तों, सोशल अपलिफ्टमेंट का मतलब है जो बैकवर्ड और डिप्राइव्ड एरियाज होते हैं वहाँ के लोगों में कितना चेंज आया है उसको सोशल अपलिफ्टमेंट बोलते हैं। And historical and cultural background को भी ये इंडिकेट करता है। सो फ्रेंड्स, सो, तो दोस्तों कुछ एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर uh, बहुत अलग अलग तरह के रीति रिवाज होते हैं, जिसकी वजह से वहाँ के एरियाज की पॉपुलेशन में बदलाव आना हिस्टोरिकल और कल्चरल बैकग्राउंड की वजह सो दोस्तों हिस्टोरिकल और कल्चरल बैकग्राउंड वहाँ के पॉपुलेशन में बदलाव आने की वजह बन जाता है। फ्रेंड्स, उसके बाद आता है कंपोनेंट्स ऑफ पॉपुलेशन चेंज। सबसे पहला है birth rate, crude birth rate, number of live births in a year per thousand of population. So दोस्तों, एक साल में थाउजेंड लोगों में से कितने लोग जो हैं वो लिव बर्थ्स हैं, तो दोस्तों उसको क्रूड Birth Rate बोला जाता है। दोस्तों, लिव बर्थ्स का मतलब होता है जो बच्चे अलाइव पैदा होते हैं, बस वही इस में क्रूड Birth Rate में काउंट होते हैं। तो number of live births in a year per thousand of population. दोस्तों, क्रूड Birth Rate को काउंट करने का तरीका ये है कि आप लोग पहले हम लोग लिव बर्थ को मिड ईयर पॉपुलेशन से डिवाइड करेंगे। मिड ईयर पॉपुलेशन का मतलब है साल के बीच तक की जो पॉपुलेशन होती है उसको हम लोग डिवाइड करेंगे और इंटू हंड्रेड कर देंगे तो हमारा क्रूड Birth Rate निकल कर आ जाएगा। उसके बाद है death rate, crude death rate, number of death in particular year per thousand of population. तो दोस्तों, एक साल में एक हज़ार में से कितने लोगों की मौत हो रही है उसको क्रूड Death Rate से इंडिकेट करते हैं। और दोस्तों, इसको कैलकुलेट करने का तरीका है C D R is equals to D by P into hundred. D का मतलब है नंबर ऑफ डेथ्स और पी का मतलब है एस्टिमेटेड मिड ईयर पॉपुलेशन। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे डेथ ईयर, डेथ कितनी डेथ्स हुई हैं उसको हम लोग एस्टिमेटेड मिड ईयर पॉपुलेशन से डिवाइड करेंगे, मतलब साल के बीच तक की जो पॉपुलेशन है उसको डिवाइड करेंगे और इंटू हंड्रेड कर देंगे तो क्रूड Death Rate निकल कर आएगा। तो दोस्तों, उसके बाद आता है माइग्रेशन। माइग्रेशन भी एक बहुत बड़ी वजह है पॉपुलेशन चेंज की।
People move from one place to another. तो दोस्तों माइग्रेशन का मतलब होता है लोगों का एक से दूसरी जगह जाना, माइग्रेट करना, उसको ही माइग्रेशन बोलते हैं। Place of origin, place they move from. दोस्तों प्लेस ऑफ ओरिजिन का मतलब है कि जहाँ से लोग दूसरी प्लेस के लिए मूव करते हैं उस प्लेस को प्लेस ऑफ ओरिजिन बोलते हैं। Place of destination, place they move in. तो प्लेस ऑफ डेस्टिनेशन मतलब है जहाँ लोग पहुँचना चाह रहे हैं, जहाँ लोग जाना चाह रहे हैं, उसको प्लेस ऑफ डेस्टिनेशन कहते हैं। माइग्रेशन कैन बी परमानेंट। तो दोस्तों माइग्रेशन परमानेंट भी हो सकता है। काफ़ी लोग जो है हमेशा के लिए एक जगह को छोड़ देते हैं और दूसरी जगह में जाना जाके बस जाते हैं, तो उस उस माइग्रेशन को परमानेंट माइग्रेशन बोला जाता है। टेम्परेरी एंड सीजनल। तो दोस्तों माइग्रेशन टेम्परेरी भी होता है, मतलब कुछ टाइम के लिए लोग दूसरी जगह पर जाके रहने लगते हैं और फिर वापस अपनी जगह पर वापस आ जाते हैं। और सीजनल। उसके बाद है टाइप्स ऑफ माइग्रेशन। तो दोस्तों माइग्रेशन किन टाइप्स के होते हैं? रूरल टू रूरल, मतलब रूरल टू रूरल का मतलब है गांव से गांव, रूरल अर्बन मतलब गांव से शहर, अर्बन रूरल मतलब शहर से गांव, और अर्बन टू अर्बन मतलब शहर से शहर। इमिग्रेशन का मतलब होता है migrates who move into a new place. तो दोस्तों माइग्रेंट्स जो होते हैं मतलब पीपल जो कि मूव करते हैं एक नई जगह पर, तो उसको इमिग्रेशन बोलते हैं। Immigration migrants who move out of a place. तो दोस्तों माइग्रेंट्स जो कि एक जगह को छोड़ देते हैं उसको इमिग्रेशन बोलते हैं। फैक्टर्स दैट इन्फ्लुएंस माइग्रेशन। तो दोस्तों वो फैक्टर्स हैं जो कि माइग्रेशन को इफेक्ट करते हैं, वो है push factors, unemployment, poor living condition, political turmoil, unpleasant climate, natural disasters, epidemics and socio economic backwardness. So friends push factors का मतलब होता है वो आ, वो कंडीशंस जो लोगों को अपनी जगह छोड़ने पे मजबूर कर देती हैं, वो है अनएम्प्लॉयमेंट, लोगों को वहाँ जॉब नहीं मिलती, पुअर लिविंग कंडीशन, रहने की अच्छी जगह नहीं मिलती, पॉलिटिकल टर्मोइल, अनप्लीजेंट क्लाइमेट, वहाँ का क्लाइमेट अच्छा नहीं होता, या फिर नेचुरल डिजास्टर्स आते रहते हैं, मतलब अर्थक्वेक आते रहते हैं या फिर टॉर्नेडो वगैरह, और एपिडेमिक्स मतलब वहाँ पर बीमारियाँ फैलती रहती हैं। उसके बाद है दोस्तों पुल फैक्टर्स। पुल फैक्टर्स का मतलब है वो फैक्टर्स जो कि लोगों को दूसरी जगह पर रहने के लिए मजबूर कर देते हैं। बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज़, जहाँ पर बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, लिविंग कंडीशंस होती हैं, अच्छी रहने की जगहें होती हैं, पीस एंड स्टेबिलिटी होती है, सिक्योरिटी होती है, security of life and property and pleasant climate, और वहाँ का क्लाइमेट भी बहुत अच्छा होता है, तो वो वैसी जगहें लोगों को अट्रैक्ट करती हैं। इसके बाद आता है ट्रेंड्स इन Population Growth। तो दोस्तों अब तक का ट्रेंड जो रहा है Population Growth का वो क्या है? Earth's population is more than six billion. तो दोस्तों अर्थ की जो पॉपुलेशन है वो छः बिलियन से ज़्यादा है। After the Evolution and introduction of agriculture about 8000 to 12000 year ago the size of population was 8 million. तो दोस्तों आठ से बारह हज़ार साल पहले एवोल्यूशन के बाद जब दोस्त लोगों ने खेती बाड़ी करना शुरू किया तो जब पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन एट मिलियन थी। In the first century AD it was below three hundred millions और फर्स्ट सेंचुरी एडी तक पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन 300 मिलियन से कम थी। In the sixteen and seventeen century the population growth rate increase due to expanding world trade. तो दोस्तों वर्ल्ड मार्केटिंग की वजह से सिक्सटीन टू सेवनटीन सेंचुरी में पॉपुलेशन की रेट जो है वो बढ़ने लगा, इंक्रीज हुआ। Around 1750, at the dawn of the Industrial Revolution, the world population was 550 million. तो दोस्तों इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जब शुरू हुआ, जब शुरुआत थी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की, तो पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन 550 मिलियन थी। In the eighteen century after the industrial revolution world population exploded. So दोस्तों इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद एटीन सेंचुरी में तो पूरी दुनिया की जो पॉपुलेशन थी वो एक्सप्लोड हुई, यानी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। उसके बाद है doubling time of world population, मतलब दुनिया की पॉपुलेशन का दुगना हो जाना। It took more than a million year for for the human population to attain the one billion mark. So दोस्तों इस प्रोसेस में प्रोसेस में दस लाख साल लगते हैं वन बिलियन पॉपुलेशन को ग्रो होने में, मतलब एक हज़ार लाख पॉपुलेशन पहुँचने में दस लाख साल लगते हैं। But it took only twelve years for it to rise from five billion to six billion. लेकिन फ्रेंड्स छः बिलियन से पाँच बिलियन से छः बिलियन पॉपुलेशन पहुँचने में सिर्फ बारह साल लगे। Developed countries are taking more time to double their population as compare to developing countries. तो दोस्तों डेवलप्ड कंट्रीज़ मतलब वो कंट्रीज़ जो पहले से ही डेवलप्ड हो चुकी थी, वहाँ पर पॉपुलेशन ग्रोथ कम थी, मतलब वहाँ पर पॉपुलेशन डबल होने में ज़्यादा टाइम लगा अगर हम लोग डेवलपिंग कंट्रीज़ से कंपेयर करें। तो दोस्तों डेवलपिंग कंट्रीज़ जो कि अभी डेवलप हो रही हैं उनमें पॉपुलेशन ग्रोथ का रेट बहुत ज़्यादा था। Population growth rate is taking place in developing countries. Example Yemen, Liberia, Somalia, Saudi Arabia and Oman, ये सारी जो हैं ये डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं। इन कंट्रीज़ में पॉपुलेशन ग्रोथ बहुत ज़्यादा थी। फ्रेंड्स उसके बाद है spatial patterns of population change. Spatial का मतलब होता है arrangement patterns of population change. Annual population rate change that is 1.6% in 1990 to 1995 to 1.4% in 2004 to 2005। तो दोस्तों एनुअल पॉपुलेशन रेट जो था वो चेंज हुआ 1.6 जो था वो 1990 से 90 1995 तक था और उसके बाद 1.4 परसेंट हो गया 2004 में। 2004 और 2005 में। इसका मतलब दोस्तों पॉपुलेशन रेट चेंज जो था वो आ, आ, कम हो गया। This is due to when a small annual rate is applied to a very large population it will lead to a large population change. तो फ्रेंड्स जब एनुअल रेट मतलब बहुत ज़्यादा कम पैसे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बड़ी पॉपुलेशन को यूज़ करने के लिए दिया जाता है और खाने की कमी होती है और पैसे कम होते हैं जब ये ऐसी कंडीशन आती है। Another main reason due to increase in infant mortality rate. तो दोस्तों बच्चों का पैदा होते ही मर जाना और डेथ रेट का इंक्रीज़ होना मतलब ज़्यादा मौतें होने की वजह से ये वाली कंडीशन आ जाती है। उसके बाद है impact of population change. Death rate increase in Africa and some parts of the C I S and Asia due to deadly H V AIDS epidemics. So friends अब अफ्रीका में डेथ रेट्स बढ़ गए और some parts of C I S और सी आई से कुछ पार्ट्स में डेथ रेट बढ़ गए। सी I S Russia में प्रेजेंट है and Asia due to deadly H I V AIDS epidemics. तो जब एड्स का एपिडेमिक्स फैला फैला तो ये डेथ रेट्स कुछ जगहों पे बहुत ज़्यादा बढ़ गए। Population rate increase due to growing economy और पॉपुलेशन रेट जो है इंक्रीज़ हुआ ग्रोइंग इकोनॉमी की वजह से। सो फ्रेंड्स जब मार्केटिंग बढ़ गई इकोनॉमिक गुड्स की तो उसको एक ग्रोइंग इकोनॉमी बोलते हैं। तो उसकी वजह से पॉपुलेशन इंक्रीज़ हुई और इसकी वजह से डेथ रेट जो है, इसकी वजह से डेथ रेट ये डिसीज़ जो आई एच I V AIDS इसकी वजह से डेथ रेट ज़्यादा हो गए और फिर से पॉपुलेशन बढ़ गई ग्रोइंग इकोनॉमी की वजह से। सो, दोस्तों यही सब था Population Growth में। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आई होगी। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए और Subscribe करिए मेरे चैनल को और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको मेरी अपलोडेड वीडियो सबसे पहले मिल सके। बाय।